भले ही सुप्रीम कोर्ट ने sebi को सहकारिता मंत्रालय को पांच हजार करोड़ रुपए रिलीज करने के आदेश दे दिए हों, भले ही सहकारिता मंत्रालय देख रहे अमित शाह ने सहारा भुगतान कराने का दम भरा हो, पर सहारा निवेशकों और जमाकर्ताओं का आंदोलन रुकने के बजाय बड़ा रूप ले रहा है। एक और जहां ठगी पीड़ित जमाकर्ता परिवार के राष्ट्रीय संयोजक मदन लाल आजाद महाराष्ट्र नागपुर से तीसरी भारत यात्रा शुरू कर रहे हैं, तो वहीं ऑल इंडिया जन आंदोलन संघर्ष न्याय मोर्चा ने जहां चौदह अप्रैल को राजस्थान विधानसभा के सामने जयपुर में तिरंगा यात्रा निकालने जा रहे हैं, वहीं उनतीस मई को लखनऊ में सामूहिक राष्ट्रगान गाकर योगी सरकार से भुगतान की मांग करेगा। ऐसे में प्रश्न उठता है कि जिस सहारा में कोई कान नहीं फड़फड़ा सकता था, वहां पर इतना बड़ा आंदोलन कैसे खड़ा हो गया। दरअसल सहारा वही संस्था है जिसमें डंडे के जोर पर कर्मचारियों से जहां चाहे हस्ताक्षर करा लिए जाते हैं, चाटुकारिता के सभी हदें पार की जाती रही हैं, हक की आवाज को दमन के बल पर दबा दिया जाता रहा है। सहारा के चेयरमैन subrata roy को भगवान की तरह पूजा जाता रहा है। राजनेताओं, नौकरशाह, बाहुबलियों, बॉलीवुड और खेल हस्तियों तक पकड़ दिखाकर कर्मचारियों और निवेशकों को डराया जाता रहा है। यह अपने आप में दिलचस्प है कि मालिकानों और अधिकारियों ने तो जमकर अय्याशी की, पर कर्मचारियों का बस शोषण और दमन ही किया जाता रहा। इस संस्था में अन्याय के खिलाफ ऐसा बिगुल बजा कि आंदोलन ने क्रांति कर रूप ले लिया। सहारा में जिस मीडिया के बल पर रुतबा कायम किया गया था, उसी मीडिया हाउस नोएडा में टेंट गाड़ दिया गया था। तिहाड़ जेल में बंद चेयरमैन subrata roy को जाकर खरी खोटी सुनाई गई थी, ललकार दिया गया था। सहारा मीडिया में हुए आंदोलन को सहारा क्रांति का नाम दिया गया था। सहारा में subrata roy वैसे तो लोकतंत्र ही करते थे, पर सहारा मीडिया में कर्मचारियों को डरा धमका कर रखा जाता था। प्रबंधन ने ऐसा माहौल बना रखा था कि यदि अपने ही बीच के किसी साथी का स्थानांतरण कहीं किसी दूसरी यूनिट में किया जाए तो दूसरी साथी उससे बात करना बंद कर देते थे। वहीं दो हज़ार छह में नोएडा राष्ट्रीय सहारा में नई यूनिट पटना के नाम पर अट्ठावन कर्मचारियों का स्थानांतरण कर दिया गया था। अधिकतर कर्मचारी पूर्व समूह संपादक गोविंद दीक्षित के करीबी होने की वजह से स्थानांतरित किए गए थे, पर कुछ से वरिष्ठों ने अपनी खुंदस निकालते हुए उनको पटना भेज दिया था। गोविंद दीक्षित के बाद समूह संपादक बने रणविजय सिंह ने पटना यूनिट को उस समय सहारा मीडिया कर्मियों के लिए काला पानी की सजा के रूप में प्रचलित कर रखा था। दो हज़ार पंद्रह में जब कई महीनों तक कर्मचारियों को वेतन ना मिला तो नोएडा परिसर में एक आंदोलन का माहौल बन गया। इसकी शुरुआत टीवी वालों ने की थी, पर प्रिंट मीडिया ने इसे ऐसी गति दी कि सहारा की चूल्हे ही हिल गए। भले ही बाद में ब्रजपाल सिंह विजय राय के लिए काम करने लगा हो, पर सहारा में आंदोलन करने में उसकी महत्वपूर्ण भूमिका रही है। सहारा निवेशक और जमाकर्ताओं को जो आंदोलन भुगतान लेकर चल रहा है वह उसकी चिंगारी का बड़ा रूप है। सहारा में आंदोलन होने का बड़ा कारण मालिकान और प्रबंधन का गैर जिम्मेदाराना और तानाशाह रवैया है। यही वजह है कि जहां एक एक करके संस्था को खड़ा करने वाले बहुत से कर्मचारी या तो बाहर कर दिए या फिर आहत होकर अपने आप चले गए। वहीं दूसरी ओर एक एक कर सहारा की संपत्ति बिकती जा रही है। दरअसल सहारा के पोल उस दिन से खुलनी शुरू हो गई थी जब 3 मार्च 2014 में संस्था के चेयरमैन subrata roy को निवेशकों का पैसा हड़पने के आरोप में तिहाड़ जेल में बंद कर दिया गया था। कभी कारगिल तो कभी भूकंप और कभी सहारा वेलफेयर के नाम पर अपने ही कर्मचारियों को ठगने वाले संस्था के मुखिया subrata roy ने जेल में जाने पर भी अपने कर्मचारियों को ठगने की योजना बना ली थी। जेल से ही अपने कर्मचारियों को एक पत्र लिखा कि उनका स्वाभिमान जेल में बंद है, उसे जेल में छुड़ाने के लिए वह उसकी मदद करें। अपने चेयरमैन को भगवान समझने वाले कर्मचारियों ने देर न लगाई। किसी ने दस हजार रुपए तो किसी ने इससे भी अधिक रुपए अपने चेयरमैन को जेल से छुड़ाने के नाम पर संस्था को दे दिए। यह वह महीना था जिस महीने तीन महीने से कर्मचारी को वेतन नहीं मिला था। संस्था के दमन की नीति देखिए कि जो कर्मचारी पैसे की व्यवस्था ना कर पाए उन्हें चेयरमैन का डर दिखाकर उसे जबरदस्ती पैसे लिए गए। यह वह दौर था जब अधिकारियों व मालिकानों की अय्याशी में कोई कमी नहीं थी, पर कर्मचारियों को वेतन मिलना बंद हो गया था। 2015 में आते आते कर्मचारियों का सात माह का बकाया संस्था पर हो गया। उस समय संस्था में आधे से भी कम वेतन मिल रहा था। टीवी के साथियों ने हिम्मत दिखाई, उन्हें समझा दिया गया, पर जब प्रिंट मीडिया के साथियों ने मोर्चा संभाला तो आंदोलन ने बड़ा रूप ले लिया। 2 जून 2015 को संस्था के अन्याय के खिलाफ एक बड़ी आवाज उठी। यह आवाज थी ब्रजपाल सिंह और चरण सिंह की। विपिन दुबे, सुरजीत सिंह, आजाद शेखर जैसे कई और अन्य कर्मचारी आंदोलन की अगुवाई कर रहे थे। प्रिंट और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के कर्मचारियों ने एकजुट का परिचय देते हुए आंदोलन को बड़ा रूप दे दिया। आंदोलन ने ऐसा जोर पकड़ा कि देहरादून, बनारस, लखनऊ, गोरखपुर, कानपुर और पटना की राष्ट्रीय सहारा की यूनिटों के साथ इलेक्ट्रॉनिक मीडिया की कवरेज रोक दी गई। उस समय मीडिया हेड राजेश कुमार थे तथा आंदोलन की अगुवाई ब्रजपाल सिंह और चरण सिंह कर रहे थे। बताया जाता है कि देश की मीडिया में इससे बड़ा आंदोलन आज तक नहीं हुआ है। कई वाहन पीएससी के राष्ट्रीय सहारा के गेट पर खड़े थे। इसी बीच एक दिन सुबह साढ़े आठ बजे अचानक गौतम बुद्ध नगर का पूरा पुलिस प्रशासन नोएडा स्थित राष्ट्रीय सहारा सहारा समय टीवी के परिसर में बुलाया गया, जहां पुलिस प्रशासन और प्रबंधन ने आंदोलनकारियों पर दबाव बनाने की हर संभव कोशिश की, पर वह सफल न हो पाए। तत्कालीन समूह संपादक रणविजय सिंह ने तो ठकुराई अंदाज में आंदोलन की अगुवाई कर रहे कर्मचारियों को धमकाने की कोशिश की, पर वह भी काम न आई। उस दिन रणविजय सिंह की हेकड़ी भी निकाल दी गई थी। रणविजय सिंह ही नहीं, सीबी सिंह जैसे अधिकारियों को भी औकात बता दी गई थी। मामले को बिगड़ता देख राजेश कुमार ने ब्रजपाल सिंह को पटाया और subrata roy से एक भावुक पत्र लिखवाकर उससे ही पढ़वाया। पता नहीं किस दबाव या लालच में ब्रजपाल सिंह ने आनन फानन में आंदोलन को समाप्त करने की घोषणा कर दी। यह संस्था के प्रति लगाव ही था कि कर्मचारियों subrata roy के मात्र आश्वासन पर अपना काम करने लगे थे। अपनी तादाद से मजबूर subrata roy अपने वादे पर खरा न उतर सके तथा सितंबर माह में फिर से आंदोलन शुरू हो गया। मुंबई की यूनियन से नोएडा समेत कई यूनिटों के साथी जुड़ गए थे। गीता रावत को यूनियन ने उत्तर प्रदेश का अध्यक्ष बना दिया था। गीता रावत की अगुवाई में फिर से आंदोलन शुरू हो गया, पर पता नहीं क्या बात हुई कि मुंबई से बात बिगड़ जाने पर नोएडा में एक यूनियन के गठन की प्रक्रिया शुरू हुई और आंदोलन को गति दे दी गई। यह आंदोलन गीता रावत की अगुवाई में चल रहा था। प्रिंट और टीवी मीडिया के साथ ही पूरी तरह से लामबंद थे। टिकड़मबाजी में माहिर subrata roy ने अपने सिपलाहसार उपेंद्र राय को आंदोलन को तोड़ने के लिए लगाया। उपेंद्र राय को शशि राय का रिश्तेदार बताया जाता है। एक महीने का वेतन तथा नियमित रूप से पूरे वेतन देने के आश्वासन पर उपेंद्र राय ने आंदोलन को तुड़वा दिया। इस आंदोलन ने मुकुल राजवंशी और उत्पल कौशिक की बलि ले ली, मतलब इन दोनों साथियों को नौकरी से निकाल दिया गया था। उपेंद्र राय ने आंदोलन तुड़वाने का रिकॉर्ड शशि राय को बनारस के संपादक के रूप में दिया था। जब नियमित रूप से वेतन न देने के चलते उपेंद्र राय इस्तीफा देकर चले गए। सहारा प्रबंधन ने गौतम सरकार को मीडिया हेड बना दिया। फिर से आंदोलन शुरू हो गया। इस बार आंदोलन की अगुवाई की गीता रावत और मोहित श्रीवास्तव ने। इस आंदोलन ने इक्कीस आंदोलनकारियों की नौकरी ले ली थी। जब इन इक्कीस लोगों की नो एंट्री कर दी गई तो इस बर्खास्तगी का इतना असर जरूर हुआ कि फिर से प्रिंट मीडिया और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के सभी कर्मचारी गेट के बाहर आ गए। राष्ट्रीय सहारा के मेन गेट पर बड़ा आंदोलन हुआ, पर कर्मचारी ज्यादा दिन तक ना टिक सके। इन आंदोलन को तुड़वाने में तत्कालीन समूह संपादक विजय राय का नाम आया था। दरअसल गीता रावत की अगुवाई में बनी यूनियन मूल रूप से ना ले सकी थी, जिसका खामियाजा कर्मचारियों को उठाना पड़ा था। तो मैं शिवानी मांगवानी आपको आज की इस वीडियो में बस यही जानकारी देना चाहती हूँ। साथ ही सहारा से जुड़ी डेली अपडेट्स के लिए आज ही हमें सब्सक्राइब कर दें।